किचन में खाना बनाते समय chopping board एक बहुत ही एसेंशियल टूल है, बट मार्केट में अवेलेबल Plastic, Steel, Wooden और Glass Chopping Board में से हमें कौन सा खरीदना चाहिए? तो आज इस वीडियो में मैं आपको सभी तरह के चॉपिंग बोर्ड्स के प्रोज एंड कॉन्स बताने वाली हूँ, जिससे नेक्स्ट टाइम आप अपने नीड के अकॉर्डिंग सही chopping board को चूज कर सके। तो बिना देरी किए शुरू करते हैं आज का video. Plastic chopping board commonly use होते हैं क्योंकि वो चीप और ड्यूरेबल होते हैं as compare to steel and wooden chopping board. साथ ही ये नॉन पोरस होते हैं, मींस जब हम कटिंग एंड चॉपिंग करते हैं तो Plastic हमारे फूड आइटम्स को एब्जॉर्ब नहीं करता, which is a good thing. And secondly ये सॉफ्ट मटेरियल होता है, इसलिए चॉपिंग करते समय नाइफ की शार्पनेस पर भी ज्यादा इफेक्ट नहीं करता है। बट जो सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है Plastic Chopping Board के साथ वो है deep knife marks. Soft material होने से इस पर नाइफ के डीप मार्क्स आ जाते हैं और अगर इन्हें अच्छे से क्लीन एंड डिसइंफेक्ट नहीं किया जाए तो बैक्टीरिया डेवलप हो जाते हैं, which may affect our health in a long term. Number one, हमेशा फूड ग्रेड क्वालिटी के ही chopping board का यूज़ कीजिए। जैसे मेरे पास ये दो chopping board है, जिसमें जो वाइट वाला है वो अच्छी क्वालिटी का भी नहीं है और फूड ग्रेड मटेरियल भी नहीं है, जबकि जो ये येलो वाला है बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है और साथ ही फूड ग्रेड मटेरियल का भी बना हुआ है। नंबर टू, अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो अपने पास दो chopping board रखिए, एक नॉनवेज के लिए और दूसरा फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के लिए, to prevent from cross contamination. आप चाहे तो अपने Plastic Chopping Board को कलर कोडेड भी कर सकते हैं, जैसे रेड नॉनवेज के लिए और ग्रीन फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के लिए। नंबर थ्री, अपने Plastic Chopping Board को टाइम टू टाइम क्लीन करने के साथ साथ उसे डिसइंफेक्ट भी करते जाइए। एक टीस्पून नमक और आधा नींबू काफी है आपके chopping board को डिसइंफेक्ट करने के लिए। नींबू को सॉल्ट के साथ रब करते जाइए अपने chopping board के ऊपर, जिससे वो आसानी से डिसइंफेक्ट होता जाएगा। नॉनवेज वाले chopping board को वंस इन अ वीक ज़रूर डिसइंफेक्ट कीजिए, क्योंकि उसमें बैक्टीरिया डेवलप होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। Wooden chopping board भी वाइडली यूज होते हैं इंडियन हाउस होल्ड्स में, क्योंकि ये एक नेचुरल रिसोर्स है, ड्यूरेबल होते हैं और इनके डिजाइन्स और लुक्स भी एलिगेंट होते हैं। पर कई बार हम बैम्बू और Wooden Chopping Board में अंतर नहीं कर पाते हैं। बैम्बू Chopping Board का एडवांटेज ये है कि ये एक नेचुरल और रिन्यूएबल मटेरियल है और हमारे एनवायरनमेंट को हार्म भी नहीं करता है। सेकेंडली, इसकी एब्जॉर्बेंट पावर कम होती है as compare to wooden chopping board. But wooden chopping board से ये काफ़ी हार्ड होते हैं और चॉपिंग करते समय हमारे नाइफ की शार्पनेस को अफेक्ट कर सकते हैं।
दूसरी तरफ अगर हम Wooden Chopping Board की बात करें तो ये कई तरह की वुड से बनाए जाते हैं, जैसे मैंगो वुड, नीम वुड और टेक वुड। ये भी एक नेचुरल सोर्स है और हमारे एनवायरनमेंट को हार्म नहीं करता। वुड बैम्बू और Plastic के कंपैरिजन में सॉफ्ट होती है, इसलिए नाइफ की शार्पनेस को हार्म नहीं करती है। बस इनकी वाटर एब्जॉर्बेंट पावर अच्छी होती है, इसलिए इन्हें यूज करते समय हमें कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। हमेशा इसे रनिंग वाटर में वॉश करें और वॉश करने के बाद वर्टिकली प्लेस करें ताकि एक्सेस वाटर ड्रेन आउट हो जाए और ये ज़्यादा वाटर एब्जॉर्ब ना कर सके। जितना कम वाटर ये एब्जॉर्ब करेंगे उतनी ही इनकी शेल्फ लाइफ भी बढ़ जाएगी। टाइम टू टाइम इसे लेमन और सॉल्ट से डिसइंफेक्ट करते रहे और लास्ट में थोड़ा सा ऑयल लगाकर रख दे, जिससे इसकी शेल्फ लाइफ और भी बढ़ जाती है। हमेशा अच्छे Chopping Board में इन्वेस्ट करें। किस तरह की वुड है ये ज़रूर देखें। टेक वुड सबसे अच्छा होता है पर थोड़ा सा प्राइजी भी होता है। अदरवाइज आप नीम या मैंगो वुड भी ले सकते हैं। जस्ट मेक श्योर कि इनके ऊपर कोई भी सिंथेटिक पॉलिश ना हो ताकि वो आपकी हेल्थ को अफेक्ट ना करे। Stainless steel chopping board modern touch देते हैं आपके किचन में। Stainless Steel के Chopping Board पर स्क्रैच तो आते हैं बट डीप नाइफ कट्स नहीं बनते हैं Plastic और Wooden Chopping Board की तरह, इसलिए ये सबसे ज्यादा हाइजीनिक होते हैं। Easy to use, easy to wash और इजी टू मेंटेन। जब भी हम कोई हार्ड फूड आइटम को कट करते हैं तो नेचुरली उस पर ज़्यादा प्रेशर लगाते हैं। अगर Wooden Chopping Board होगा तो ज़्यादा प्रेशर से बोर्ड पर ग्रूव्स बन जाएंगे और हमारा Chopping Board खराब हो जाएगा। ऐसे time stainless steel chopping board ज़्यादा यूजफुल होते हैं। बट Steel एक मेटल है और जब नाइफ से हम Steel बोर्ड पर चॉपिंग करेंगे तो ये नाइफ की शार्पनेस को अफेक्ट करेंगे। पर मैं इसे लास्ट सिक्स मंथ से यूज़ कर रही हूँ, एज सच मैंने बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस नहीं की है। आप चाहें तो एक Knife Sharpner लेकर टाइम टू टाइम अपने नाइफ्स को शार्प भी कर सकते हैं। Stainless steel chopping board की क्लीनिंग और मेंटेनेंस बहुत ही आसान है और साथ ही ये बहुत ही हाइजेनिक होते हैं, इसलिए इन्हें भी ऑप्ट किया जा सकता है। Stainless Steel के chopping board one time investment है, इसलिए इन्हें परचेज करते समय इनकी क्वालिटी पर ज़रूर ध्यान दीजिए। 304 ग्रेड या फिर 18 बाई 8 Stainless Steel को ही प्रेफर कीजिए। इन सब के अलावा Glass Chopping Board और स्टोन Chopping Board भी मार्केट में अवेलेबल है, बट Glass की ऑब्वियसली हैंडलिंग थोड़ा मुश्किल होती है, इसीलिए ये कंपैरेटिवली उतने प्रैक्टिकल नहीं होते हैं जितने Steel, Plastic या फिर Wooden Chopping Board.
तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। मैं अपने किचन में stainless steel chopping board और wooden chopping board ही प्रेफर करती हूँ। जो आपने Plastic वाला chopping board देखा था वो सिर्फ और सिर्फ वीडियो पर्पस के लिए ही मैंने परचेस किया था। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और नेक्स्ट टाइम आप जब भी chopping board खरीदने जाए तो इन बातों का ज़रूर ध्यान रखिए। कमेंट करके मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि आप अपने किचन में कौन सा chopping board यूज़ करते हैं। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही में घंटी को ज़रूर से बजाइए ताकि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मैं स्वाति मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।